गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप अपने कंप्यूटर लैपटॉप में वाईफाई कनेक्ट करने के बाद action need no internet and open browser and connect इस तरह से प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हो वो आज देखेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपका सभी का स्वागत है और एक ब्रांड न्यू वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहले आप अपने कंप्यूटर लैपटॉप में वाईफाई कनेक्ट करने के बाद वाईफाई में देखेंगे एक नोटिफिकेशन शो हो रही है, action needed no internet open browser and connect. आप नोटिफिकेशन में चेकआउट कर सकते हो, सेम मैसेज आ रही है। इसको सॉल्व करने के लिए आप रन कमांड को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद टाइप करना reg edit, enter में क्लिक करेंगे, आपको पास एक परमिशन आएगी, सिंपली उसको येस कर लेना। येस करने के बाद मैं एक कमांड कॉपी कर लूँगी। ये जो कमांड मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से कॉपी कर सकते हो। कॉपी करने के बाद आप रजिस्टर्ड एडिटर में पेस्ट कर लेना। पेस्ट करने के बाद एंटर में क्लिक करेंगे। एंटर में क्लिक करने के बाद आप नीचे में देखेंगे एनेबल एक्टिव प्रोबलिंग, इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद साइड में देखेंगे वैल्यू डेटा, ये आपको एक दिख जाएगा, आप इसको चेंज करके 0 कर लेना एंड ओके में क्लिक करेंगे। ओके में क्लिक करने के बाद और एक कमेंट कॉपी कर लूँगी। कॉपी करने के बाद रजिस्टर्ड एडिटर में पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद एंटर में क्लिक करेंगे। एंटर में क्लिक करने के बाद यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू में आएंगे, D word 32 bit value इसमें क्लिक करेंगे और इसको रीनेम कर लेंगे। रीनेम करके नो एक्टिव प्रोब टाइप करना, एंटर में क्लिक करेंगे, फिर एंटर में क्लिक करके ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद वैल्यू डेटा में 0 है, आप इसको 1 कर लेना। 1 टाइप करने के बाद ओके में क्लिक करेंगे। ओके में क्लिक करने के बाद रजिस्टरी एडिटर को क्लोज कर लेना। क्लोज करने के बाद अपने कंप्यूटर लैपटॉप को रजिस्टर कर लेना। रजिस्टर करने के बाद ये जो प्रॉब्लम अपने कंप्यूटर लैपटॉप में सॉल्व हो जाएगा। आप वाईफाई में जाके देख सकते हो आपका जो वाईफाई वो कनेक्ट हो गया है, ईजिली ब्राउज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करना और इसी तरह से इंटरेस्टेड वीडियो देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।